Hello friends, I am Neeru and most welcome to my channel Beauty and Hairstyles. Friends, आज आ, मैं आज की जो क्लास है वो मैं highlighter से रिलेटेड लेके आई हूँ कि हाँ आप कहते हो कि यार प्रॉपरली हम makeup करते हैं हमें वो इफ़ेक्ट नहीं मिल पाता, एक्चुअली वो जो शाइन नहीं मिल पाती जो हम देखते हैं। यानी कि आप जो आ, अपने फ़ोन में देखते हुए कि यार इतना glowing लुक या इतनी अच्छी शाइन हमें क्यों नहीं मिल पाती। तो आज मैं आपको प्रॉपरली उसके लिए कुछ टिप्स दे रही हूँ कि आप किस तरह से highlighter को use करें और प्रॉपर शाइन कैसे लें। ठीक है, आपको एक प्रॉपर शाइन चाहिए ना अपने फेस पे अगर, तो किस तरह से लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास है यहाँ highlighter. सपोज कीजिए कि मैं अपना ये मेरे पास highlighter है और मैं highlighter अप्लाई करूँगी। आपको प्रॉब्लम क्या होती है? आपको प्रॉब्लम ये होती है कि आपने अपना highlighter लिया, सपोज मैंने अपना highlighter लिया है एंड then मैं यहाँ पे अपना लगाना स्टार्ट करती हूँ, तो क्या हुआ, शाइन आई। ऑब्वियसली आपको विजिबल हो रही है ना शाइन, यहाँ पे नहीं हो रही, यहाँ पे विजिबल हो रही है कि शाइन आई है, ठीक है। लेकिन आप क्या कह रहे हो कि ये हल्की थोड़ी देर में यानी कि डल हो जाती है प्रॉपरली, यानी प्रॉपर वो बात नहीं बन पाती कि आ, बहुत ज़्यादा अच्छे से ग्लो आए। तो मैं आपको दो तरीके बता रही हूँ हाईलाइट करने के। सबसे पहले क्या करें कि आप अपनी सेटिंग स्प्रे लें। देखिए जब भी हम इस तरह से हाईलाइट करते हैं, आप देखिए मैं इसको थोड़ा सा ब्लेंड करती हूँ, ब्लेंड करके हल्का सा इसको अपनी फिंगर से ब्लेंड कर रही हूँ एंड देखिए इसकी इंटेंसिटी जो है ना वो कम हो जाएगी थोड़ी देर में। और कुछ क्या होता है कि इंटेंसिटी कम हो जाती है अगर हम अपने प्रॉपरली एंड में सेटिंग स्प्रेज वगैरह use नहीं करते तब भी इंटेंसिटी कम हो जाती है। तो आप क्या करें, आप अपना सेटिंग स्प्रे लें, ठीक है। सेटिंग स्प्रे लेंगे अगर आपको बहुत अच्छे से शाइन चाहिए है तो, तो इसको मैं हल्का सा रब करती हूँ, निकाल देती हूँ, शाइन तो है ही है। तो मैंने क्या किया, अपना सेटिंग स्प्रे ली और अपना ब्रश लिया एंड ब्रश पे मैंने इसे सेट, सेटिंग स्प्रे से मैंने इसे सेट किया। अब ये क्या किया मैंने, हल्का सा इसे सेमी ड्राई होने देना है। आपने क्या इसे सेमी ड्राई करना है, बिल्कुल गीला नहीं होना चाहिए, सेमी ड्राई होगा। सेमी ड्राई होने दें और then अपना highlighter चूज करें, अपना highlighter लें एंड then apply करना स्टार्ट करें। अब आप इसको क्या करें, अप्लाई करना स्टार्ट करें, बैक से फ्रंट पे आए। तो अब देखिए अब इसकी शाइन पहले से कितनी ज़्यादा हो गई है, पहले से कितना ज़्यादा इंटेंस हो गया है ये। इसकी क्या हो गई, शाइन बढ़ गई, इंटेंस हो गया ना ये, शाइन क्या हो गई, बढ़ गई। तो एक तरीका ये है आपको अपना हाईलाइट लगाने का, हमेशा डैब फॉर्मेशन में लगाएं और बैक से इस तरह से इसी शेप में लगाएं। तो यहाँ से आपकी शाइन देखिए कितनी अच्छे से ये शाइन करेगा आपका फेस।
बहुत अच्छे से विजिबिलिटी आ रही है, जहाँ पे मैं रिफ्लेक्शन आ रही है, जहाँ पे मैं फेस कर रही हूँ, ठीक है। तो एक तो ये तरीका है आपको हाईलाइट करने का। और सेकंड वे क्या है कि आप अपना इल्यूमिनेटर लें। आपने क्या करना है, अपना इल्यूमिनेटर लेना है। इल्यूमिनेटर हम फाउंडेशन में मिक्स करके भी यूज़ कर सकते हैं। आप अपना इल्यूमिनेटर लें, बिल्कुल थोड़ी सी क्वांटिटी, एंड then apply करना स्टार्ट करें। इल्यूमिनेटर को अप्लाई करना स्टार्ट करें एंड ब्लेंड करें। मैंने यहाँ पे ब्लेंड किया है। आप देखिए इल्यूमिनेटर की अपनी शाइन है, इसकी अपनी शाइन है, इसकी इंटेंसिटी कितनी ज़्यादा है। इसे मैंने कोई इल्यूमिनेटर यूज़ नहीं किया, जबकि आप इसकी अपनी शाइन है, यहाँ पे मैंने इल्यूमिनेटर यूज़ किया है। लेकिन मुझे क्या करना है कि मैं चाहती हूँ इंटेंस शाइन चाहिए, तो अगेन अब मैं अपना ब्रश लेती हूँ और ब्रश की हेल्प से अब ये वाला ब्रश और यहाँ पे मैं अपना highlighter लगाना स्टार्ट करती हूँ। अब आप देखिए क्या आपको लगती है कितनी इंटेंस शाइन आ रही है, ठीक है ना। तो इस तरह से अगर आपको इंटेंस शाइन लेनी है अपने फेस पे, कि आपकी जो शाइन है, आपका फेस जो है प्रॉपर शाइन करना चाहिए, तो इस तरह की शाइन आप ले सकते हैं। बिल्कुल इजी वे है कि दो तरीके से मैंने आपको, आपको ये देखिए, मैं नोज़ पे दिखाऊं आपको करके अगर, तो ये देखिए, अब देखिए आपके नोज़, नोज़ में कितने शार्पनेस और शाइन आई है ना। तो ये, ये देखिए, तो इस तरह से आपका जो फेस है ना, इस ये शाइन होती है जो आप कहते हो कि प्रॉपर शाइन नहीं मिल पा रही है highlighter के थ्रू। तो आपके अलग-अलग वे होते हैं। सो फ्रेंड्स, इसके अलग-अलग वे होते हैं। सेकेंडली, आप कह रहे हो कि नहीं यार ये तो बहुत, कभी-कभी क्या होता है कि आप कहते हो कि नहीं बहुत ज़्यादा शाइन हो गई है, तो बहुत ही ज़्यादा शाइन हो गई है, अब मुझे इतनी नहीं चाहिए, मुझे थोड़ी कम चाहिए। तो आप अपना ब्लेंडर लें एंड then उसे डैप करना स्टार्ट करें। आपका जो ब्लेंडर होगा वो डैम्प ब्लेंडर होना चाहिए एंड then इसे इस तरह से डैप करना स्टार्ट करें। जब आप डैप करेंगे तो शाइन जो है, उसकी जो शाइन की इंटेंसिटी है कम हो जाएगी और ब्लेंडिंग बढ़ जाएगी। और सेम यहाँ पे भी आप चाहते हो नहीं यार थोड़ी ज़्यादा हो गई है, इसको हल्का सा ना आ, कम करो, तो क्या होगा, वहीं पे ही आपने ब्लेंडर लेना है और डैप करना स्टार्ट करना है। तो जैसे ही आप डैप करोगे, आप देखिए इंटेंसिटी कम हो गई क्योंकि ब्लेंडर ने उसे वहीं पे ब्लेंड कर दिया। तो ये करने के बाद आप एक बार ब्लेंडर ज़रूर कर लें, ठीक है, ताकि उसकी वो जो है ब्लेंड हो जाए वहीं पे ही। इससे क्या होगा कि अब ये सेट रहेगा और ये शाइन भी प्रॉपर ऑल डे विजिबल रहेगी फेस पे, अगर मैंने इसे क्लीन नहीं किया तो। तो ये मेथड होता है highlighter को अप्लाई करने का, अगर आपको इंटेंस शाइन चाहिए तो। तो इंटेंस शाइन के लिए आप यही प्रोसेस को फॉलो करें। तो फ्रेंड्स I hope so कि आपको पता लग गया होगा कि आपको एक्चुअली में highlighter कैसे use करना है।
दो तरीके हैं, मैं एक और एक और वे में आपको रिप्रेजेंट करती हूँ। आप देखिए फ्रेंड्स, आप जस्ट मेरे हैंड पे देखिए, मैंने यहाँ पे highlighter अप्लाई किया है, तो इसके कितने कितने की रिफ्लेक्शन है, ठीक है, ये है इसके highlighter की शाइन। सेकेंडली, जिस पे मैंने सेटिंग स्प्रे किया था, मैं उसकी हेल्प से, इस पे मैंने सेटिंग स्प्रे किया था ना, यहाँ पे लगा के देखती हूँ, देखिए इसकी शाइन और इसकी शाइन में कितना फ़र्क आ गया है ना। तो highlighter तो सेम है ना, लेकिन रिफ्लेक्शन में फ़र्क आ गया है। ये देखिए इसकी इसकी रिफ्लेक्शन, इसकी रिफ्लेक्शन में कितना फ़र्क आ गया। तो ये फ़र्क होता है, ये फ़र्क होता है, ठीक है। ये देखिए, ये वाली शाइन आपको विजिबल हो रही है, ये वाले, तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको highlighter का use करना पता लग गया होगा कि highlighter का आपको एक्चुअली में कैसे use करना है। और दूसरा कि अगर मैं इसी highlighter पे जस्ट एक ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैंने इसको जस्ट डैप किया और देन ये अच्छे से प्रॉपरली ब्लेंड हो जाएगा एंड इसकी reflection as it is maintain रहेगी जैसे कि यहाँ पर है, और ब्लेंडिंग भी अच्छी होगी जिससे कि आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी, कोई पैच नहीं पड़ेगा, कोई अलग से प्रोडक्ट नहीं दिखाई देगा और एक्सेस प्रोडक्ट नहीं दिखाई देगा। So friends, I hope so कि आपको highlighter के ये जो ट्रिक है वो अच्छी लगी होंगी। आई होप सो कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thank you video देखने के लिए और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप मेरे channel beauty and hair style को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you friends, good bye.